स्वागत है आपका इस सेगमेंट में कमोडिटी 10 बजे 10 मिनट, जहां पर कि कमोडिटी मार्केट का एक अपडेट हम आपके सामने क्विकली रखेंगे, उसके बाद विस्तार से आगे इस पर चर्चा भी करेंगे। लेकिन अभी जो शुरुआती एक्शन नजर आ रहा है वो थोड़ा आपकी स्क्रीन पर लाने की कोशिश करते हैं। शुरुआत एग्री कमोडिटी से करेंगे। अभी प्राइस सेटल नहीं हुए हैं, लेकिन कल के कारोबार के आधार पर जो कुछ भी यहाँ पर अपडेट आ रहा है वो आपके सामने एग्री कमोडिटीज से जुड़ा रखेंगे। उसके बाद नॉन एग्री कमोडिटीज पर भी फोकस करेंगे। जीरा की बात करें तो जुलाई वायदा सत्ताईस हजार पाँच सौ रुपए के करीब दायरे में कामकाज। धनिया जुलाई वायदा सात हजार चार सौ रुपए के पास दायरे में कारोबार यहाँ पर भी। हल्दी यहाँ पर खरीदारी का रुख अगस्त वायदा अठारह हजार रुपए के ऊपर, तो ये एक अपडेट है हल्दी में। ग्वारगम और ग्वार सीड में बात करें तो खरीदारी का रुझान है दोनों में ही। ग्वारगम जुलाई वायदा दस हजार छह सौ रुपए के ऊपर दिखा, निचले स्तरों पर मांग दिखी यहाँ पर। और ग्वार सीड वायदा में भी जुलाई वायदा पाँच हजार चार सौ रुपए के ऊपर, यहाँ पर भी खरीदारी का रुझान दिखा। कैस्टर जुलाई वायदा पाँच हजार सात सौ रुपए के ऊपर, मांग से कीमतों को सपोर्ट मिला। सनफ्लावर ऑयल की बात करें तो सभी खाद्य तेलों में तेजी है और नौ सौ रुपए के ऊपर सनफ्लावर ऑयल में भी कारोबार होते हुए दिखाई दिया। कपास अप्रैल 2025 वायदा की बात करें तो 1550 के करीब आ, हल्की नरमी का रुख है यहाँ पर। कपास खली 2700 रुपए के करीब खरीदारी का रुख बरकरार और मेंथा ऑयल 900 रुपए के पास हल्की नरमी का रुख यहाँ पर भी दिखा। तो ये हैं इस वक्त के कमोडिटी एग्री कमोडिटी से जुड़ी 10 बड़ी खबरें हमने आपके सामने एक एक करके रखी। चलिए अब गेस्ट को भी शामिल करेंगे अपने साथ और हमारे साथ रणनीति बताने के लिए पृथ्वी फिनमार्ट के कमोडिटी और currency research head Manoj Kumar Jain ji जुड़ चुके हैं। Manoj ji, thank you so much ET Now Swadesh को समय देने के लिए। क्विकली एग्री कमोडिटीज पर पहले तो अब अपना नजरिया बताइए, जीरे में कैसे ट्रेड कर सकते हैं? जुलाई वायदा सत्ताईस हजार पाँच सौ के करीब और कुछ मांग को लेकर मजबूती दिखाई दे रही है, एक्सपोर्ट मांग को लेकर, आ, क्या नजरिया बन रहा है आपका और किन लेवल्स को वॉच करें कमेंट्स में?
गुड मॉर्निंग पूजा। आ, बिल्कुल यहाँ पे अगर जीरे की बात करें तो हमने कल थोड़ा सुधार यहाँ पे कीमतों में आते हुए देखा था, लेकिन एक दायरे का ही ट्रेड यहाँ पे देखने को मिल रहा है। कुछ एक्सपोर्ट डिमांड के चलते यहाँ पे कीमतों में सुधार देखने को मिला था, लेकिन हमारा मानना है कि एक रेंज का ही ट्रेड यहाँ पे रहेगा। छब्बीस हजार पाँच सौ, अट्ठाईस हजार अभी एक ये दायरा बना हुआ है, इसके ऊपर नजर रखना चाहिए। अभी कोई बड़ी तेजी की जो गुंजाइश है वो यहाँ पे नजर नहीं आती है, तो हमारा मानना है कि ऊपरी स्तरों पर बाइंग से यहाँ पे बच के चलना चाहिए।
ठीक है, तो ऊपरी स्तरों पर खरीदारी कर, आ, करने से बचें क्योंकि अभी जो देखिए टेका में दिखाई दे रहे हैं कमजोरी है, डेढ़ परसेंट नीचे जीरा इस वक्त कारोबार यहाँ पर होते हुए दिखाई दे रहा है। आ, धनिया, धनिया पे आ, क्या सलाह देंगे आप मनोज जी? जुलाई वायदा सात हज़ार चार सौ के करीब है, एक बार धनिया का प्राइस भी, coriander का प्राइस भी हम आपके सामने लाने की कोशिश करेंगे, लेकिन कैसे ट्रेड करें धनिया में?
हाँ, धनिया में भी एक दायरे का कारोबार है, लेकिन अगर हम ओवरऑल मसाला कॉम्प्लेक्स की बात करें तो धनिया यहाँ पे एक आ, आ, निचले स्तरों पे सपोर्ट्स को जो है होल्ड करता हुआ चल रहा है। तो हमारा मानना है कि यहाँ पे 7,400 के स्तर पे जुलाई वायदा में अगर किसी को पोजीशन लेनी है तो ले सकते हैं। 7,320 का स्टॉप लॉस रखे, ऊपर में 7,505 तक, 550 तक के लक्ष्य रखे जा सकते हैं। यहाँ भी एक दायरे का ट्रेड रहेगा, लेकिन निचले स्तरों पर यहाँ पे सपोर्ट्स अभी भी बने हुए हैं।
तो दोनों ही कमोडिटीज़ में कल भी दायरे में ट्रेड था, आज भी एक रेंज में ही इस वक्त कारोबार होता हुआ नजर आ रहा है। कारोबार का व्यू यहाँ पर देखने को मिल रहा है। हल्दी की बात करें, हल्की खरीदारी का रुख था यहाँ पर और कल के सत्र में करीब डेढ़ परसेंट की तेजी थी। हल्दी में क्या ट्रेड देख रहे हैं आप, खरीदारी करके चले मनोज जी?
हाँ, हल्दी में हम देख रहे हैं कि लगातार जो 17,650 के अहम सपोर्ट लेवल है वो अगस्त वायदा होल्ड करके चल रहा है। डिप्स में बाई की सलाह रहेगी, 17,650 के स्तर मिले तो बिल्कुल यहाँ पे बाई करके चलना चाहिए। 17,200 का एक स्टॉप लॉस रखे, ऊपर में 18,400 तक के लक्ष्य रखे जा सकते हैं।
आ, बिल्कुल, तो अठारह हज़ार तक के ऊपर के लेवल्स यहाँ पर देखने को मिल सकते हैं। स्टॉप लॉस भी आपको बता दिया है। ग्वारगम और ग्वार सीड की बात करें तो ग्वारगम जुलाई वायदा दस हज़ार छः सौ रुपये के करीब था, ग्वार सीड जुलाई वायदा पाँच हज़ार चार सौ रुपये के करीब। तो ये लेवल्स इस वक्त नजर आ रहे हैं ग्वार में। ग्वार में ये ग्वारगम और ग्वार सीड यहाँ पर किस तरह से ट्रेड करने की सलाह देंगे?
कल यहाँ पे एक स्पाइक देखने को मिला था ग्वारसीड और ग्वारगम की कीमतों में, लेकिन ऊपरी लेवल से फिर हमने एक बार शार्प जो है करेक्शन आते हुए देखा। तो हमारा मानना है कि यहाँ भी दायरा ही बना हुआ है, निचले स्तरों मिले तो खरीदारी करना चाहिए। यहाँ पे ग्वारसीड की अगर मैं बात करूं 5380 के स्तर पर खरीदारी की जा सकती है, 5335 के स्टॉप लॉस से। ऊपर में यहाँ 5500 तक के लक्ष्य रखे जा सकते हैं। वहीं अगर ग्वारगम की बात करें तो 10600 के आसपास के स्तर मिले तो बाय करना चाहिए। स्टॉप लॉस जो रखना है वो 10450 का रखना है, ऊपर में यहाँ पे 10900 तक के लक्ष्य रखे जा सकते हैं।
ठीक है, तो ये है सलाह ग्वारगम और ग्वार सीड पे थोड़ा करेक्शन आए तब यहाँ पर एंट्री करने की सलाह आपको दी जा रही है। कपास कपास खली में मिला जुला कारोबार है, ट्रेड की कोई रणनीति आप देख रहे हैं मनोज जी कपास या कपास खली में?
आ, कपास में हम देख रहे हैं कि इंटरनेशनल मार्केट में लगातार कीमतों में दबाव बना हुआ है, लेकिन भारतीय बाजारों में जो कीमतें हैं वो प्रीमियम पे बनी हुई है, तो यहाँ पे कोई भी रणनीति बनाकर चलने की सलाह नहीं रहेगी। लेकिन कपास खली में हम देख रहे हैं कि एक अच्छा जो है मोमेंटम बना हुआ है, यहाँ पे बाय किया जा सकता है जुलाई वायदा में 2710 के स्तर पे 2770 के लक्ष्य के लिए। स्टॉप लॉस जो लगाना है 2684 का रखना है।
हम्म ठीक है तो ये है सलाह कपास खली पर 2770 का होगा टारगेट, स्टॉप लॉस है 2684 का। ये तो बात हुई एग्री कमोडिटीज की, अब आते हैं नॉन एग्री स्पेस में और इस वक्त शुरुआत जो है वो काफ़ी सपाट है, सपाट से कमज़ोर शुरुआत यहाँ पर कुछ स्पेसेस में देखने को मिल रही है। शुरुआत सबसे पहले gold silver से करेंगे, एक फ्लैट ट्रेड यहाँ पर भी देखने को मिल रहा है। gold की अगर बात करें तो मामूली चौवालीस परसेंट की बढ़त है और silver में भी अगर देखेंगे तो यहाँ पर भी काफ़ी हल्के कमजोरी के साथ यहाँ पर silver में भी शुरुआत होते हुए नजर आ रही है। gold silver को आज कैसे ट्रेड करें मनोज जी?
आ, सोने चांदी में कल हमने बड़ी गिरावट आते हुए देखी थी। यूएस फेड मीटिंग के जो आउटकम्स आए थे उसके बाद यहाँ पे आ, मार्केट को एक डिसअपॉइंटमेंट जो है होता हुआ नजर आया, क्योंकि फेड ने जो ब्याज दरों में कटौती के अनुमान तीन रेट कट से घटा के एक रेट कट का कर दिया है और वहां पे जो हॉकिश कमेंट्स यूएस फेड की तरफ से रहे थे, तो हमारा मानना है कि एक यहाँ पे जो है पैनिक रिएक्शन जरूर देखने को मिला, लेकिन आ, सोने में निचले स्तरों पर सपोर्ट्स बने हुए हैं। कल भी हमने देखा कि जो यूएस पीपीआई के नंबर्स थे वो उम्मीद के मुताबिक थे, तो यहाँ पे कहीं ना कहीं यूएस में इन्फ्लेशन में आ, कमी आती हुई दिख रही है, तो उसका सपोर्ट कीमतों में मिलता रहेगा निचले स्तरों पर। यहाँ पे डिप्स में बाई की सलाह रहेगी। सोने की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे अगर आ, गिरावट में कहीं भी इंट्राडे में सत्तर नौ सौ पचास के स्तर मिलते हैं तो वहां बाय करना चाहिए। सत्तर सात सौ बीस का स्टॉप लॉस लगाएं, लक्ष्य seventy one thousand four hundred के रहेंगे।
71,400 के टारगेट्स हैं सोने के लिए, थोड़ी नरमी यहाँ पर नजर आ रही है, लेकिन बाय ऑन डिप्स की रणनीति अपना के चलिए। कच्चे तेल में थोड़ी कमजोर शुरुआत हो रही है, आधा परसेंट नीचे, आधा परसेंट से ज़्यादा नीचे है इस वक्त कच्चा तेल। कच्चे तेल में क्या और बिकवाली और करेक्शन यहाँ पर आप देख रहे हैं मनोज जी?
हाँ, कच्चे तेल में प्रेशर जरूर देखने को मिला था। कल डॉलर इंडेक्स में मजबूती थी और जो यूएस फेड के कमेंट्स थे वो थोड़े हॉकिश थे, लेकिन अभी भी यहाँ पे यूएस जो पीक समर ड्राइविंग सीजन की डिमांड को लेकर के होप्स बने हुए हैं। डिप्स में यहाँ भी बाई की सलाह रहेगी। हमारा मानना है कि 6460 के स्तर अगर मिलते हैं तो जून वायदा में बाय करके चलना चाहिए 6580 के लक्ष्य के लिए। स्टॉप लॉस जो लगाना है 6410 का लगाना है।
ठीक है, तो थोड़ी खरीदारी करके आप जा सकते हैं 6580, लेकिन कंडीशनल कॉल है 6460 के पास मिले तब यहाँ पर आप तेजी करके चलिए। और बेस मेटल्स में कहाँ मौके देख रहे हैं आप? थोड़ी मिला जुला शुरुआत हो रही है, कॉपर हरे निशान में, लेकिन बाकी दूसरे मेटल्स देखेंगे तो वो थोड़ी कमजोर शुरुआत यहाँ पर देखने को मिल रही है। तो बेस मेटल्स में ट्रेड कहाँ पर ले आज?
बेस मेटल्स में भी यहाँ ऊपरी लेवल्स पे लगातार दबाव ही देखने को मिल रहा है और हम देख रहे हैं कि जो एलएमई के वेयर हाउस स्टॉक्स है वहां पे भी फिर एक बार बढ़ोतरी देखने को मिली है। चाइना की डिमांड को लेकर के कंसर्न है, वहां के जो मैन्युफैक्चरिंग के जो आंकड़े आए थे वो डिसअपॉइंटिंग थे, तो हमारा मानना है कि यहाँ पे कॉपर में ऊपरी लेवल्स पर प्रेशर बना रहेगा। अगर दिन के सत्र में 866 तक के स्तर कॉपर आता है तो वहां पे फिर एक बार बिकवाली की सलाह रहेगी 872 के स्टॉप लॉस से। नीचे में यहाँ पे 854 तक के लक्ष्य जो है वो देखने को मिल सकते हैं।
तो कॉपर में आप ट्रेड करके चलिए बिकवाली का 854 के टारगेट होंगे, स्टॉप लॉस होगा आठ सौ बहत्तर का। चलिए फिलहाल इस सेगमेंट में इतना ही। मनोज जी बहुत बहुत धन्यवाद आपका समय देने के लिए और ये रणनीति सुझाने के लिए हमारे दर्शकों के लिए।